हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका वेलकम करता हूं मेरे चैनल में। तो आज हम लोग देखेंगे कि हम लोग डेटा कैसे लोड करते हैं अगर हमारा एक कंपोनेंट किसी और फोल्डर में है और दूसरा कंपोनेंट किसी और फोल्डर में है, ठीक है। तो यहाँ पर जो बटन आपको दिख रहा है ये किसी और कंपोनेंट किसी और फोल्डर में है और जो मेरा टेबल है यहाँ पे डिस्प्ले होगा वो किसी और फोल्डर में, मैंने जो कि ऑलरेडी यहाँ पे मेंशन कर रखा है, this button is in component folder A और this table is in component folder B. तो यहाँ पर मैं लोड बटन पे जब क्लिक करूँगा तो आपको यहाँ पे डेटा कुछ दिख गया, ठीक है। ये जो डेटा आ रहा है फिलहाल यहाँ से मैं गेट कर रहा हूँ फेक JSON प्लेस होल्डर से, यहाँ पे कुछ मतलब फेक डेटा बना के रखे, तो ये इसको मैं हिट कर रहा हूँ इसलिए वो लोड हो रहा है। तो उसको फिलहाल हमें ध्यान नहीं दे रहा है कि डेटा कहाँ से आ रहा है, बट एपीआई हम लोग एक हिट कर रहे हैं, ठीक है। अपना मेन मकसद ये है कि हमें ये समझना है कि हम लोग यहाँ पर कंपोनेंट को कैसे कम्युनिकेट करा रहे हैं दूसरे कंपोनेंट से, ठीक है। तो get data from another component in the React JS, यहाँ पे लोड हो रहा है, यहाँ पे वो हम लोग शो करा रहे हैं। क्योंकि अगर नॉर्मली हम लोग एक कंपोनेंट, अगर किसी एक कंपोनेंट के एक फोल्डर में है, एक फाइल में है, तो वहाँ तो काफ़ी इजी हो जाता है कि बटन लोड कराया, ऊपर उसका बटन हम लोग कॉल करा दिया, उसमें फिर उसको हुक के जरिए सेट कर दिया और मैप मैप फंक्शन के जरिए वहीं पे उसको टेबल में लोड करा दिया उसी उसी सेम फाइल में। बट आपका अगर बटन किसी और फाइल में, किसी और फोल्डर के किसी और फाइल में है और आपका टेबल किसी और फोल्डर के और फाइल में, तो आप कैसे करोगे? तो उसकी अचीव करने के लिए हम लोग यहाँ पे ContextAPI को यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो रिडक्स भी हम लोग यूज़ कर सकते थे, बट क्या काफ़ी छोटा सा प्रोजेक्ट है, तो यहाँ पर कॉन्सेप्ट समझाने के लिए मैंने ContextAPI का यूज़ किया। मैं एक्चुअली यूट्यूब पे सर्च कर रहा था, फिलहाल मुझे ऐसा कुछ मिला नहीं। ContextAPI के बारे में काफ़ी अच्छे अच्छे ट्यूटोरियल्स हैं, बट ये लॉजिक वाली चीज़ नहीं थी, तो मैं चलो डाल देते हैं, शायद किसी को यूज़ में आ, मिल ही जाएगा, किसी के यूज़ में आ जाएगा। तो हम लोग देखते हैं कि क्या एक्चुअली किया गया है कि मुझे इस तरह से डेटा आ रहा है कि मेरा बटन जब मैं क्लिक कर रहा हूँ तो एक मिनट, तो मेरा बटन जब भी मैं क्लिक कर रहा हूँ तो मुझे यहाँ पे डेटा शो हो रहा है, ठीक है। तो ये कैसे अचीव कर रहे हैं, तो चलते हैं हम लोग प्रोजेक्ट फोल्डर में। अब प्रोजेक्ट फोल्डर में अगर मैं एस आर सी में जाता हूँ तो मेरे पास दो फोल्डर है, कंपोनेंट ए, कंपोनेंट बी और app dot J S, context dot J S, header dot J S और लोड डेटा डॉट जे एस। तो एक एक के हम लोग देखते हैं। तो पहला काम तो था मेरा कॉन्टेक्स्ट डॉट जे एस फाइल मैंने बना ली है एस आर सी में, जिसमें कि मुझे खाली ये दो लाइन का कोड लिखना था। अगर ये आप नहीं लिखोगे तो आपका कॉन्टेक्स्ट डॉट ContextAPI का जो कॉन्सेप्ट है वो वर्क नहीं करेगा। ओके, अब इसके बाद हम लोग देखते हैं कि हेडर डॉट जे एस में क्या था। हेडर डॉट जे एस में कुछ नहीं है, बस ये ऊपर का मैंने मेनू बार बना लिया, थोड़ा सा मतलब ये इसका डिज़ाइन अच्छा लगे। और उसके बाद index dot J S, index dot C S S और ऐप डॉट सी एस एस में कुछ भी नहीं है। ऐप डॉट जे एस में मैंने लोड करा है लोड लोड डेटा, ये वाला फोल्डर, ठीक है।
अब ये वाला फोल्डर एक्चुअली क्या कर रहा है, इसमें मेन कॉन्सेप्ट है आपका कॉन्सेप्ट एपीआई का, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने क्या किया है, ऐड यूजर और यूजर लिस्ट ये लोड करा दी, जो कि कंपोनेंट ए से ऐड यूजर आ रहा है, कंपोनेंट बी से मुझे यूजर लिस्ट मिल रहा है, ठीक है। तो ये मैंने यहाँ पर रैप कर दिया। अगर इसको आप रैप नहीं करोगे तो आपका जो ContextAPI है वो वर्क नहीं करेगा। अब यहाँ पे मेन मकसद क्या था कि ये जो सारा कोड है मैं ऐप डॉट जे एस में भी लिख ही सकता था, कोई वो नहीं था। बट कैसा था, जब हम लोग प्रोजेक्ट थोड़ा बड़ा होते हैं तो हर जगह हम लोग हर बार हम लोग ऐप डॉट जे एस में खिचड़ी नहीं पका सकते, तो हम लोग को अलग अलग कंपोनेंट बनाना पड़ता है। इसलिए मैंने यहाँ पे कंपोनेंट एक अलग से बना लिया और उसको यहाँ पे कॉल करा लिया Load Data. यहाँ पे ऐप डॉट जे एस में Load Data को इसी को मैंने कॉल करा लिया, नहीं तो ये ऐप डॉट जे एस में भी लिख ही सकते थे, कोई इसमें बुराई नहीं थी। बट कैसा है, जब बड़ा प्रोजेक्ट होगा तो बार बार ऐप डॉट जे एस को अप्रोच नहीं कर सकते, ठीक है। अगर आप नेक्स्ट जे एस में काम करो तो बार बार आप under double underscore app dot J S में नहीं जा सकते, इसीलिए यहाँ पे मैंने एक छोटा सा कंपोनेंट बना दिया और सारा का सारा जो आ, ये था ऐड यूजर और यूजर लिस्ट में यहाँ पे कॉल करा दिया, ठीक है। तो यहाँ पर पहले चलते हैं, हम लोग देखते हैं कंपोनेंट ए में क्या है, कंपोनेंट बी में क्या है। तो मैं चलता हूँ कंपोनेंट ए में, जो कि मेरा ये बटन है छोटा सा, इसको मिनिमाइज कर देता हूँ, ठीक है। ये कंपोनेंट ए है मेरा और ये कंपोनेंट बी है। तो कंपोनेंट ए में चलते हैं, यहाँ पे कंपोनेंट ए में आपको एक बटन दिख रहा होगा और उसके क्लिक पे मैंने एक फंक्शन कॉल किया हैंडल ऐड यूजर, जो कि ये यहाँ पे हिट कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे एक कांस्टेंट बना है डिस्पैच इवेंट, और ये कहाँ से मिल रहा है मुझे, ये मिल रहा है मुझे Load Data से, ठीक है। यहाँ पे मैंने उसको असाइन कर दिया है, तभी मैं उसको गेट कर पा रहा हूँ, और ये चीज़ मैंने यहाँ पे पास कर दी है, ठीक है। ऐप कॉन्टेक्स्ट प्रोवाइडर वैल्यू और यूजर, यूजर क्या है मेरा, ये जो मैंने स्टेट बनाया है यहाँ पे ये इसको पास कर रहा हूँ, ठीक है। और यहाँ पे उसको मैंने सेट कर दिया है और उसमें कुछ डेटा आएगा पेलोड डॉट न्यू यूजर, ठीक है। तो ये न्यू यूजर कहाँ मिलेगा वो भी मैं बता दूंगा, ठीक है। अब न्यू न्यू यूजर कहाँ आ रहा है वो भी हम लोग देख लेते हैं। तो चलते हैं ऐड यूजर में। जब भी ऐड यूजर में मैंने क्लिक किया तो ऐड यूजर पे हम लोग, सॉरी ऐड यूजर पे नहीं, हैंडल ये यूजर पे हम लोग क्लिक करेंगे तो ये जो कोड है ये एग्जीक्यूट हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें कैसा था, ये JSON प्लेस होल्डर से मैंने डेटा मंगा लिया, उसके बाद ये सेट शो डेटा को मैंने यहाँ पे डेटा जो भी था मैंने गेट कर लिया और ये जो था इसको मैंने यहाँ पे पास कर दिया, ठीक है। ये करली ब्रैकेट में इसलिए लिया क्योंकि मल्टीपल डेटा मेरे पास आ रहा है, और इसको मैंने भेज दिया कहाँ पे, इसको भेज दिया मैंने कंपोनेंट यहाँ पर यूजर लिस्ट में भेज दिया, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने इसको गेट कर लिया, यहाँ पे भी मैंने यूज कॉन्टेक्स्ट को यूज़ किया है और उसके बाद यूज़र डॉट मैप फिर यूज़र और यहाँ पे उसको शो करा दिया है, ठीक है, यूज़र डॉट शो डेटा। तो ये जो शो डेटा है आपको मिल रहा है कहाँ से, यहाँ से। इसके अंदर मेरा सारा का सारा डेटा आ रहा है जो कि मुझे इस रूट इस इस एपीआई से सारा का सारा डेटा मुझे मिल रहा है जो कि मैंने इसमें सेव कर लिया और उसको मैंने यहाँ पे भेज दिया और यहाँ पे मैप करा दिया, जिससे कि मुझे पूरा का पूरा टेबल यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है।
तो यहाँ पर आपका ये मेरा टेबल का काम हो गया जो कि मैंने यहाँ पे शो कराया है, और ये मेरा बटन का काम हो गया। ओके, तो ऐड यूज़र में और कुछ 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 तो था नहीं। डिस्पैच इवेंट, यूज़र इवेंट जो है जैसे कि मैंने बताया यहाँ पे हम लोग ने क्रिएट किया है, और सारा का सारा जो मैनेज हो रहा है वो यहाँ से मैनेज हो रहा है, ठीक है। मैंने यहाँ पे कौन सी, ये आप कुछ भी बना सकते हो, ये आपके ऊपर है, जरूरी नहीं डिस्पैच यूज़र इवेंट देना है, आपके ऊपर आप कुछ भी इसको नाम दे सकते हो। यहाँ पे मैंने पास कर दिया, यहाँ पे मुझे यूज़र का स्टेट भी मिल रहा है, और जो ये स्टेट है ये मुझे यहाँ पे भी इसको, अब मैं यहाँ पे भी उसको देख सकता हूँ, ठीक है, यहाँ पर। ओके, तो यहाँ से उसको मैंने यहाँ पे पास कर दिया। फिर मैप फंक्शन के जरिए शो डेटा वाला जो था जिसमें मेरा पास काफ़ी वैल्यू काफ़ी डेटा आ रहा था एपीआई से, वो उसको मैंने मैप करा के यहाँ पे शो करा दिया। और फाइनली फिर Load Data का जैसे कि मैंने बताया यहाँ पे उसको मैंने रैप कर दिया इस तरह से ऐप कॉन्टेक्स्ट डॉट प्रोवाइडर, और इसमें मेरा ऐड यूज़र और यूज़र लिस्ट, और ये col M D nine col M D three आपको समझ में आ गया होगा कि ये मैंने इसको कॉलम थ्री दिया है, कॉलम नाइन दिया है, जो कि बूटस्ट्रैप का है रिस्पॉन्सिव के लिए, ठीक है। तो इस तरह से मेरा टेबल और साइड बार जो है वो कनेक्ट हो गया एक दूसरे से, ठीक है। तो ये एक ऐप कॉन्टेक्स्ट है, ये आपका इससे मैच होना चाहिए। आप जो ये वेरिएबल यहाँ पे असाइन करोगे कॉन्स्ट का नाम, वो आप इसको चेंज भी कर सकते हो, आपके ऊपर है। तो मैंने यहाँ पे डॉट प्रोवाइडर लिख लिया और वैल्यू पास का, अगर इसको पास नहीं करोगे तो आपका ContextAPI जो हम लोग देख रहे हैं वो चल रहा है, हमारा डेटा वो लोड बिल्कुल नहीं करेगा, ठीक है। और यहाँ पे देखिए ऐड यूज़र के लिए इसी तरह आप केस और भी बना सकते हो। ऐड यूज़र के साथ साथ अगर हम लोग और बनाते हैं यहाँ पे केस ऐड, यहाँ पे हम लोग कर सकते हैं डिलीट यूज़र, ठीक है। तो डिलीट यूज़र के लिए भी हम लोग बना सकते हैं, उसका भी बटन सेम जैसे ऐड हम लोग यूज़र के लिए कर रहे हैं उसका हैंडल कर सकते हैं डिलीट बटन के लिए, अपडेट बटन के लिए, आपके ऊपर है आपको कितने सारी फंक्शनलिटीज चाहिए, तो इस तरह से हम लोग उसको अप्रोच कर सकते हैं। तो ये काफ़ी सिंपल है ContextAPI. अगर आपको ContextAPI का हल्का फुल्का नॉलेज होगा तो ही ये वीडियो आपको समझ में आएगा, अदरवाइज नहीं आ पाएगा। तो वीडियो देखने के लिए दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों।